हाय फ्रेंड देख सकते हैं laptop के बारे में मैं आज बताने वाला हूँ। ये आपका थंबनेल में आपने देखा होगा कि मैं दो सौ रुपये में laptop जैसे कि मुझे मिला। ये कहाँ से मिला मैं आपको भी बताऊँगा और ये इसमें क्या-क्या है, ये जो laptop में कौन सा laptop है और इसमें क्या-क्या है ये मैं आपको दिखाऊंगा। तो ऐसा है कि इस laptop में जैसे कि अभी जो मैं यहाँ से लिया हूँ अभी दो सौ रुपया में, मतलब कोई कस्टमर ही मेरा था, वो अपना दूसरा laptop जो बनवा के गए उनके पास एक laptop ये पड़ा हुआ था। तो वो बोले कि laptop उनका बेकार पड़ा हुआ है, कुछ अगर मिल जाता है तो अच्छा है, तो लेकर आए। लेकिन कंडीशन देखकर मैं उन्हें दो सौ रुपया ही दे पाया। और इसके अंदर में क्या है वो पता नहीं, दो सौ रुपया देने के लायक भी laptop नहीं है, लेकिन मैं फिर भी laptop को दो सौ रुपया दिया क्योंकि मेरा मतलब ज़्यादा ही जान पहचान का मतलब कस्टमर था, नहीं देता तो उनको शायद ख़राब लगता। लेकिन अभी मैं ये laptop लिया हूँ तो अभी देखिए मैं चेक कर करूँगा मेरा दो सौ रुपया इससे निकल पाता है या फिर नहीं निकल पाता है। तो मैं चेक करके आपको पूरा दिखाता हूँ। और चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इस तरह का आपका वीडियो मिलता रहे। laptop बहुत ही गंदा है, देख सकते हैं ये आपका खुला भी है, यहाँ पे स्टिकर भी लगा हुआ शायद कहीं दिया हुआ था बनाने के लिए। My God, आप देख सकते हैं हार्ड डिस्क का, ये हार्ड डिस्क का जगह भी खुला हुआ है। तो हार्ड डिस्क तो मेरा गया, अगर हार्ड डिस्क अगर रहता तो कुछ हो सकता था, हार्ड डिस्क है नहीं। रैम लगा हुआ है तो रैम मैं खोल कर एक बार चेक करता हूँ कितना जीबी का है। ये दो जीबी का रैम लगा हुआ, तो चलिए ये डी डी आर थ्री का है तो दो जीबी का रैम मेरा चल जाएगा, कम से कम अढ़ाई अढ़ाई सौ रुपया तो इसमें मेरा बचेगा, अढ़ाई सौ नहीं तो डेढ़ सौ रुपया तो बचेगा। इसके बाद मैं देखता हूँ और क्या है। तो एक काम तो हुआ रैम का, हार्ड डिस्क तो है नहीं, तो इसमें और क्या काम है, और क्या काम है आपका ये देख सकते हैं। ये क्या है आपको पता है, मैं आपको सामने से दिखाता हूँ। ये देखिए ये क्या चीज़ है आपको पता है, ये है वाईफाई डोंगल। आप जो नेट से नेट चलाते हैं अपने अपने laptop में, जो कॉर्नर में आपका वाईफाई का जो सिंबल आता है, ये डिवाइस अगर आपके पास ना रहा तो आप नेट नहीं चला, मतलब वाईफाई आप एक्सेस नहीं कर पाइएगा। तो ये चीज़ है, तो बहुत सारे laptop में ख़राब हो जाता है तो चेंज करने के काम आता है। तो इसका चार्ज मिनिमम 400 टू 500 हम लोग लेते हैं, मतलब पूरा काम करने के बाद।
तो ये हमारा काम आ जाएगा और ये ख़राब होगा नहीं, ये सही होगा, हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि ये सब चीज़ जल्दी ख़राब होता नहीं है। तो ये मेरा एक काम आ गया, दो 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 चीज़ काम आ गया, मतलब दो सौ रुपया का चीज़ में यहाँ पर आप देख लिए पाँच सौ रुपया का मेरा काम हो गया। अब इसके बाद क्या है, इसमें देखिए हमारा क्या है, इसमें बहुत सारा स्क्रू लगा हुआ रहता है, बहुत सारा केबल रहता है, बहुत सारा हीट सिंक है। ये laptop जो है इसका मदरबोर्ड ही मतलब पूरा का पूरा ख़राब है। अगर मदरबोर्ड सही रहता तो मेरे बहुत काम आता। तो इसमें क्या मदरबोर्ड में भी बहुत सारा आईसी वगैरह भी होता है जो मेरे काम आ जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हमारा कीबोर्ड तो लगभग ख़राब है ही, कीबोर्ड भी लग रहा है खुला हुआ है, तो हम खोल लेते हैं यहाँ से। कीबोर्ड भी खुला हुआ है, कीबोर्ड को हम खोल लेते हैं। और फाइनली हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ये हमारा हमारा काम जो आने वाला है वो है हमारा यहाँ पे पावर। ये जो पावर स्विच दे रहे हैं ये हमारा कनेक्शन ये केबल किया हुआ रहता है। तो बहुत सारे सेम मॉडल के laptop में हमारा क्या होता है कि पावर एक कनेक्शन जो है ख़राब रहता है, जिसके कारण ये ये हम चेंज कर देंगे, मतलब इसका कनेक्शन हम दूसरे में लगा देंगे तो हमारा ये काम हो जाएगा। और डिस्प्ले भी पता नहीं चल रहा अभी डिस्प्ले ख़राब है या नहीं, क्योंकि कोई स्क्रैच वगैरह नहीं है। तो अगर डिस्प्ले सही रहा तो ये भी मेरे काम आ जाएगा। लगता तो नहीं है सही है, लेकिन अगर सही रहा तो काफ़ी मतलब हद तक मेरा लाभ होगा इसमें। और बॉडी स्ट्रक्चर तो नॉर्मल ठीक ही है, ज़्यादा ख़राब नहीं है। अगर कोई laptop आता है तो उनका ये जो बॉडी है वो हम चेंज कर सकते हैं। बॉडी मतलब काफ़ी हद तक सही है, ऐसा भी ख़राब नहीं है। अगर कम रेट में अगर कोई करवाता है, जैसे कि ये आपका डिस्प्ले बॉडी हो गया, ये आपका हो गया टच बॉडी हो गया, ये आपका बेस, laptop का बेस बॉडी, इसका ऊपर का जो ढक्कन है ये भी हमारा सही है। तो गंदा है, इसे सफ़ा करना होगा। तो ये काफ़ी हद तक मेरा मतलब प्रॉफिट हो ही जाएगा, ऐसा नहीं है कि लॉस में मैं गया हूँ। और इसमें देखिए स्पीकर भी देख रहे हैं, यहाँ पे स्पीकर भी फटा हुआ नहीं है, स्पीकर भी सही है। तो क्या है कि स्पीकर को भी हम यहाँ से खोल लेंगे दूसरे laptop में। एक अगर सेम मॉडल का अगर laptop नहीं रहा तो हम दूसरे मॉडल का भी laptop में इस स्पीकर को मतलब सेटिंग करके लगा सकते हैं, तो काम आ जाएगा मेरा। और स्पीकर चेंज करने का भी मिनिमम चार्ज सिक्स हंड्रेड होता है। कोई भी laptop में अगर किसी का स्पीकर हम चेंज करते हैं laptop में तो सिक्स हंड्रेड तक चार्ज लेते हैं। तो अगर ये भी काम अगर आ गया तो अच्छा है।
और बाकी रहा कुछ छोटा छोटा चीज़ होता है, जैसे स्क्रू वगैरह हुआ मेरे दूसरे laptop में काम आएगा। ये ये आपका हीट सिंक हुआ, यहाँ पे गर्म जो हमारा प्रोसेसर जो लगा हुआ है, ये प्रोसेसर भी हमारा अगर इनबिल्ट रहा, खोला जाए तो काम आ जाएगा हमारा। ये प्रोसेसर हम देखें पहले कौन सा, ये laptop डुअल कोर का है तो अगर प्रोसेसर तो अधिकतर ख़राब होता नहीं है, फिर भी प्रोसेसर को खोल के हम रख देंगे। इसमें डीवीडी नहीं लगा हुआ है, डीवीडी खुला हुआ है। तो ये सब चीज़ है जो हम मेरे काम में आ जाएगी। मतलब आपने देखा फ्रेंड, ये जो दो सौ रुपये का laptop है, मुझे मतलब मिलता रहता है, अच्छा अच्छा laptop ही मिलता है, जो मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। कस्टमर हमें सेल कर देते हैं। आज एक क्रोमबुक आने वाला है जो बहुत ही कम दाम में मुझे मिलने वाला है, और उसे मैं सेल आउट कितना में करूँगा वो भी मैं बताऊँगा आपको। ये तो सेल आउट नहीं होगा, ये स्क्रैप में जाएगा। मतलब मेरा स्क्रैप जो है, छोटा छोटा चीज़ जो मैं अभी बताया, ये सारा स्क्रैप करके मैं किसी ना किसी laptop में, मतलब रिपेयरेबल जो laptop होता है उसमें लगाकर उसे पूरा का पूरा रेडी करेंगे। तो कैसा लगा वीडियो फ्रेंड आपको? अगर अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखने वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।